सरकार ने देश के 9.4 करोड से ज्यादा किसानों के खाते में डीवीटी के माध्यम से 20,000 करोड रुपे की धनराशी ट्रांस्फर की है किसानों के खाते में 58 किस्त की 22,000 रुपे की राशी पहुँच गई है देशबर के करोडों किसानों को पीम नरेंद्र मोदी ने पीम किसान सम्मान निदी योजना की अठारवी किस्त चारी की इस दोरान सरकार ने देश के 9.4 करोड से ज्यादा किसानों के खाते में डीबीटी के माध्यम से 20,000 करोड रुपे की धनुराशी ट्रांसफर की है 9.4 करोड से अधिक छोटे किसानों ने अठारवी किस्त का लाब उठाया है यानि उनके खातों में अठारवे किस्त के 2,000 रुपे के राशी पहुँच गई है इसी बीच ऐसे में कुछ खबर सामने आई है कि कुछ किसानों के खातों में पैसा नहीं आया है ऐसे में सरकार ने ऐसी किसानों के लिए संपर्क करने के लिए नंबर जाड़ी की जिन किसानों को PM किसान सम्मान निधी नहीं मिले वे इससे जुड़े जानकारी के लिए टोल फ्री हेलप लाइन नंबर 011-233-81092 पर संपर्क कर सकते हैं इसके अलावा वियादिकारिक इमेल आईडी pm.किसान.ict.gov.in पर भी संपर्क कर सकते हैं यहां से आपको अपनी समस्या का आसानी से समधान मिल जाएगा इसके अलावा जिन पात्र किसानों ने अपना बैंक अकाउंट आधार से लिंक नहीं कराया है तो आपको PM किसान सम्मान निधी का लाब नहीं मिलेगा वहीं जिन किसानों ने अपने बैंक खाते की KYC नहीं कराई है तो आपके खाते में भी PM किसान सम्मान निधी के पैसे नहीं आएगी बैंक अकाउंट के वाईसी और बैंक अकाउंट के आधार से लिंक कराने पर अगली किस्त आपके खाते में ज़रूर आएगी इसके लिए सबसे पहले पात्र किसान को PM किसान की अधिकारिक वैब साइट pmkisan.gov.in पर जाना होगा वहां home page पर farmer's corner section में जाकर ekyc का option select करना होगा यहाँ ekyc पेज पर जाकर अपना 12 अंक का आधार नंबर डालना होगा फिर search option पर click करना होगा इसके बाद किसान को अपना mobile नंबर दर्ज करना होगा जैसे ही आप नंबर डालेंगे इसके बाद आधार से link mobile नंबर पर एक OTP आएगा OTP दर्ज करने के बाद summit बटन पर click करना होगा इसके बाद ekyc की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी साथ ही संबंदित किसान के mobile पर message आजाएगा कि आपकी ekyc की प्रक्रिया पूरी हो गई है दरसल PM किसान निदी योजना किसानों के लिए एक लाबकारी योजना है इस योजना का उद्देश यह जरूरत मंत और गरीब किसानों को आर्थिक लाब को चाना है ताकि उसे खेती किसानी में कोई परिशानी नए आए इस योजना के लिए पात्र किसानों को हर साल 6,000 रुपे की आर्थिक मदद की जाती है किसानों को ये राशी हर 4 महीने में 2,000 रुपे की 3 किस्तों में दिया जाता है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद